हाँ बॉर्णिंग स्टुरेंट्स और कल जो इंट्रस्टन व्राइंस के ऊपर एक आफिल अप्रोड किया गया था बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और यह जानकर खुछी हुई कि आपने उसको सुन्गों सॉल्ब किया और उसके बारे में क्वैरीज गी कि मैं आज उसका श और यह को आप्रोप्रीयेशन कान है आप यह साथ समय आलेवेंध में बंकला का शिल सकते हैं उसके पहले सबूहआ थे तो आपको मालूं है कि जया हम व्यादीक मानадแत भthक्रो अभा अंसर तो स्कैसे या जोग प्रोफित यान पॉल सबका सित उसके बाद profit and loss में indirect expenses और income को add less करने के बाद जो answer आता था वो net profit होता था और उस net profit को आप सीधे capital में add कर देते थी लेकिन क्या आपको मालू है कि net profit को capital में सीधे क्यों add कर देते थी तो उसका answer यह है कि इन जो हम लोग 11 पर अकॉंट्स बनाया है वो sole proprietor का था यादि उसमें single honor होते हैं तो single honor capital honor का होता है और सारा profit भी honor का होता है इसलिए उस सारे profit को सीधे-सीधे profit loss के profit को capital account में balance sheet में add के balance sheet मनाया जाता है अभी उसके चैप्टर पार्टनर का तो जैसा आप समी जानते हैं कि जब हमको profit लेने वाले कोई एक है तो वहां distribution की ज़रूरत नहीं पड़ती है लेकिन अगर profit लेने वाले कई partner है जैसा कि partnership में होता है कि एक form में कई partner होते हैं तो जब कई partner होंगे उनके पीच में profit को distribution करने के जरूरत पड़ेगी किसको तो कितना profit दिया जाए कौन किस प्रकार के हिस्सेदारी रखेगा यह भी सब्वह है कि हम में सभी partners अलग अलग अपाउंट का capital देते हैं कोई ज़्यादा वर्क करता है कोई कम वर्क करता है तो इस लिए profit and loss account के बाद partnership के question में पार्टनर्सीप में भी पहले trading account बनेगा profit and loss account बनता है लेकिन चुकि यह आपके syllabus का part 12 में नहीं है हम लोग का सीधे का सीधे preparation of profit and loss account का part आएगा तो इसमें profit and loss appropriation account बनता है यह बनता है profit and loss account बनाने के बाद जब हमको net profit मिल गया उस net profit को कैसे distribute किया जाए यह जनकारी profit and loss appropriation में होता है इसलिए इसका definition यहां लिखा गया है profit and loss appropriation account is an extension of the profit and loss account यह profit and loss का यह extension part है इसमें हम लोग देखी में कि profit and loss को कैसे partner के बीच में distribute किया जाता है तो आएगे उससे पहले हम लोग जांकारी लेने हर पार्टनर सिर्प में एक agreement होता है चाहे वो रिटेन होता है आपको कुछ इस प्रकार के आइकम भी लेंगे जैसे interest on capital जो भी partner capital प्रोवाइड करते हैं business में अगर agreement है तो उनको interest on capital दिया जाएगा कुछ पार्टनर सो selling मिलती है तो partner selling दिया जाता है कुछ पार्टनर सो commission मिला दिया जाता है इसी प्रकार जैसे कल आपको हमने बताया था कि अगर कोई partners business से amount draw करेंगे तो उनके उपर interest on drawings भी charge किया जाएगा और कभी-कभी सभी partner दिलकर यह ताई करते हैं कि कुछ सभी profit को distribute नहीं किया जाए बलकि कुछ profit हम लोग general reserve में transfer करते हैं यह सारा details आपके questions में रहेगा इसलिए आपको सिर्फ उसका calculation करना है जो अभी हम आपको बताएंगे जैसे मैंने तुर्दे पहरे बताया कि trading account का जो बैया answer है result है वो gross profit यह gross loss में होता है profit and loss का net profit यह net loss में होता है इसी प्रकार जब आप PL appropriation account बनाएंगे तो उसका जो answer कहलाता है वो कहलाता है divisible profit और फिर जो balance of profit and loss appropriation account called divisible profit which transferred to the partner's capital or current account तो इससे पहले एक थोड़ी सी जानकारी आपको देने कि जब कई partner होते हैं तो उनके बीच में profit sharing ratio होता है जैसे अगर team partner है और उनके बीच का profit selling ratio 5-3-2 है यानि इसका meaning है कि जो भी profit होगा उसमें A का हिस्ता 5 by 10 होगा आपको बताते हैं A 10 कैसे आया तो 5 plus 3 plus 2 A का हिस्ता 5 by 10 होगा B का हिस्ता 3 by 10 होगा और C का हिस्ता 2 by 10 होगा तो जो भी profit बाटना है suppose profit 50,000 दा रहा है तो A का हिस्ता यहां पर होगा 50,000 into 5 by 10 एनि 5,000 similarly B का 50,000 into 3 by 10 C का 50,000 into 2 by 10 तो यह 25,000 होगा तो इस प्रकार से आप इस profit selling ratio को calculate करेंगे 5 is to 3 is to 2 means 5 plus 3 plus 2 और सबके denominator में 10 आ गया तो इस प्रकार से इसको distribute किया जाता है अब लोग यह PL appropriation के दिवरी के बाद अब इसका format देखेंगे कि PL appropriation का format कैसे होता है और उसके बाद फिर हम लोग इस question solve करेंगे तो हम लोग अब देखते हैं कि profit and loss appropriation account का format क्या है तो यह format आप जैसा देख रहा है profit and loss account की तरह ही है लेकिन इसमें item यह सबसे पहला है net profit तो यह net profit कहां से मिलेगा profit and loss account से लेकिन आपको profit and loss account बनाना नहीं है यह question में दिया रहेगा तो net profit यह question में दिया है उसको यहां लिख लेंगे क्योंकि interest on drawings chargeable item है इसलिए यह दो interest on drawings है जैसा कल आपको हमने calculate करना सिखाया था उसको calculate करके अगर तीन पार्टनर का है तो तीनों पार्टनर का interest on drawing calculate करेंगे यहां पर हम लोग हम जो आपको तीन पार्टनर का question लिए हैं पार्टनर A, पार्टनर B और पार्टनर C इसी format में मैं आपको एक question solve करके दिखाऊंगा लेकिन उससे पहले आप जान लें कि जो amount पार्टनर को पेवल होता है तो पेवल कौन सा amount होता है interest on capital पार्टनर का salary या commission पार्टनर का और chargeable होता है interest on drawings कभी कभी कुछ amount general reserve में भी transfer किया जाता है और इसके बाद जो इसका balancing figure होगा that will be called net divisible profit transfer to A, B और C अब आप यहां देख रहे होंगे और confused हो रहे होंगे कि यहां पर oblique करके capital oblique current क्यों लिखा गया है तो यह capital oblique current लिखने का जो purpose है जब लोग partners capital account या current account बनाएंगे उस समय मैं आपको इसको clear करूंगा लेकिन अभी आपके समझ देगे कि आपको question में capital account अगर बनाना है तो सिफ capital account लिखना है यह partners capital account current account में कल सिखांगा तेकिन इसी question का मैं कल भी partners capital account current account सिखांगा इसलिए जो अभी question आपको दिया जा रहा है उसको आप video pause करके पहले question को link लेंगे मेरा एक और अगरा है कि जब भी आप इस video को देखने के लिए बैठें तो copy और pain लेकर बैठें और जिस situation में चल रहा है video जहां note करना है वहां note करेंगे जहां solve करना है वहां solve करेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा तो अभी आप question को note करें और question को note करने के बाद मैं उस question के solution दूँगा नहीं जब question note करके आप अपने पास copy रखेंगे तभी हम solution आपको समझ में आएगा क्योंकि अभी हम यहां पर solution देंगे उसमें question आपको नहीं दिखाएंगे question आपने copy में देखेंगे तो question आपका है A, B and C are partners sharing profit in the ratio of 5 is to 3 is to 2 यानि जो अभी हमने आपको सौब बताया था 5 by 10, 3 by 10 और 2 by 10 बटेगा Dear Capital as on 1st April 2019 year A का 5,20, B का 3,20, C का 2,00, अब यहां interest on capital अगर हम लोगो calculate करना है तो इसका 5% जैसे question में आगे दिया है बताएंगे आपको The partnership will provide as follow Salty payable to A Rs.24,000 per annum and B Rs.2,000 per month अब को यह समझना है एक का Salty per annum जा रहा है एक का Salty per month जा रहा है अंतर क्या है? Per annum और per month का लेकिन इसको student अगर नहीं देखेंगे तो वो काफी बड़ी गलती कर देते हैं C will be get commission of 2% on sales Interest on capital allowed to each partner at the rate of 5% per annum तो 5% per annum means यह capital का 5% अपको का calculate करना है Interest on drawings is to be charged at the rate of 5% per annum यह आपको आता है और 5th में 10% of divisible profit is to be transferred to general reserve Sales for the year ended 31st March 2020 where Rs.5,000 Drawings by each of the partners during the year was Rs.60,000 अब आप तब तक जब वीडियो को pause करके आप calculate करिये क्या आपके interest on capital कितना आ रहा है Interest on drawings कितना आ रहा है Salary कितना आ रहा है Commission कितना आ रहा है फिर हम लोग solution की तरफ चलेंगे ठीक है तो अभी question आपने देख लिया मैंने भी आपको कहा था के interest on drawings, interest on capital, partner salary, commission सब कुछ आपने calculate करके रखा है नहीं रखा है तो आपको दिखा रहा है कैसे calculate करेंगे First हमारा है Net Profit ये Net Profit कहा दिया है Question में सबसे नीचे दिया हुआ है Net Profit for the year was Rs.2,55,000 तो यहां आपने देंगे 2,55,000 तो इससे तो ये Net Profit हमारा जैसे question में दिया हुआ है 2,55,000 हमने लिख लिया अब interest on capital calculate करना है तो interest on capital किस पर calculate all Capital Pay तो A का capital कितना है तो A का capital आपको दिख रहा है 5,20,000 और interest on capital के लिख कितना दिया जा रहा है 5% तो यानि आप A का capital calculate करेंगे 5,20,000 into 5 by 100 तो यह हमारा आरा है 26,000 Similarly जब हम B का capital calculate करेंगे 3,20,000 का 5% यह आरा है 16,000 और C का interest on capital calculate करेंगे 2,00,000 का 5% तो यह आरा है 10,000 यानि उन्हों का total हो गया 52,000 आप calculation देखते रहेंगे तो यह 52,000 हो गया अब जैसे question में दिया गया है salary दो partner को दिया जा रहा है A को 24,000 पर अनम यह को पुरे साल की salary मिल रही है 24,000 B को दिया जा रहा है 2,000 पर month देखे एक PA है और एक PM है इसका difference समझना होगा आपको पर month 2,000 है तो salary उनको भी कितना हो गया 24,000 ही हो गया लेकिन confusion के लिए असा question में दिया रहता है तो यह 48,000 हो गया C को commission दिया जा रहा है और question में हमारा दिया हुआ कि sales हमारा 5 lakhs है और sales के उपर C को 2% का commission दिया जा रहा है हो सकता है C के hot से जादा sales हुआ हो तो C का commission होगा 5 lakhs का 2% यानि 10,000 के सिब C को है इसको सिरे external column में लिख देंगे अब हमारा interest on drawings तो मुझे सब आप interest on drawings calculate किये होगे अगर आप interest on drawings calculate नहीं किये है वीडियो को pause कि दिये interest on drawings calculate कि दिये और फिर यहां जेवां आप को interest on drawings लिखेंगे आप match कराईए क्योंकि मैं यह जानना चाहता हूँ कि जो आप interest on drawings किये हैं वो सही निकाल पा रहे हैं कि नहीं तो यहां पर समझने की बात यह है कि interest on drawing सभी पार्टनर के ही जैसा होगा क्योंकि इस पार्टनर ने 7,000 रुब्रे का drawing किया है और interest on drawings का rate 5% है तो हों तक जाए कि simply 60,000 का 5% 3,000 calculate कर लेते हैं ऐसा नहीं होगा क्योंकि इस question में date of drawings नहीं दिया हुआ है इसलिए interest on drawings 6 months के ले calculate होगा average period के लिए और इसलिए interest on drawings 1,500 इच पार्टनर होगा और इस प्रकार से 4,500 हमारा यह हो गया अब यहां पर कहता है 10% of divisible profit transferred to general reserve इस question है 10% of divisible profit transferred to general reserve अब आपको करना है कि divisible profit पहले calculate करना है क्योंकि जब तक हम इस तो plus minus नहीं करेंगे यह divisible profit नहीं आएगा तो how you calculate divisible profit तो आप सबसे पहले इन दोनों को add कर दीजे मैं यहां पर working कर लेता हूँ जब हम इस दोनों को add करेंगे तो यह हमारा हो जाएगा 1,10,000 कैसे आया आपको समझेना है 52,000 प्लस 48,000 प्लस 10,000 अब इसको जब हम वो minus करते हैं तो फिर इसका जो profit कहलाएगा वो divisible profit कहलाएगा 2,59,500 में से 1,10,000 1,10,000 का होगा यह तीनों का minus होगा अब यह 1,49,500 यह होगा हमारा net divisible profit तो net divisible profit का कहता है कि 10% जेंडर लिजर में transfer करना है तो जो हम इसका calculate करेंगे 10% तो यह हो जाएगा 14,950 तो जहां पर net divisible profit हम लोग कर लेंगे 14,950 अब जब जेंडर लिजर प्रांसफर हो गया यह net divisible net divisible profit अब जेंडर लिजर ट्रांसफर होने के बाद जो balancing figure है that will be called net divisible profit और जो balancing figure है वो तीनों partner में distribute होगा balancing figure का means इसको आप calculate कीजे इसमें से यह minus करेंगे तो इसको में calculate करके माइनस किया था तो आया था 14,950 इसमें से आप 14,950 तो यह आपका यह और है 144,550 जब इसको 14,950 माइनस की आपका है तो फिर से इसको calculate कर ले यहाँ प्लस कर ले इसको minus कर ले अब यह जो amount कहलाता है वह है 1,34,550 is called net divisible profit अब इस net divisible profit को हम लोग यहाँ पर लिखेंगे 1,34,550 और इस 1,34,550 और इस 1,34,550 को आप distribute करके देखें कि आपको distribute करने पर पलशानी तो नहीं हो रही है तो इसको कैसे करेंगे तो सबसे पहले इसका 5,10 जब उन्हों उसका 5,10 करेंगे तो यह amount आएगा 67,275 यह amount आएगा आए तो उसी प्रकार एक यह calculate हो गया कि एक आप आप आ रहा है 67,275 फिर इस ही amount का हम लोग calculate करेंगे तो क्या करेंगे हम 5,10 कि जगा 3,10 करेंगे तो यह हो गया 40,365 यह 3,10 कर लिया हमने इसी को फिर क्या करना है 2,10 करना है तो यहां इसको आप 2,10 कर ले 26,9,10 26,9,10 26,9,10 26,9,10 26,9,10 26,9,10 अब मैं आपको इस प्रेस्ट बताता हूं कि क्या मेरा कालपलेशन कहीं कहीं प्रिस्टेख हो सकता है तो इसके तरीके हैं कि फिर इसको आइड करके देखें यह अमांट आ रहा है कि नहीं तो थिक है तो यह तो इस प्रकार से यह PL आपको इशा में कहूं बनता है मैं एक पर फिर से रिवाईज आपको जदी से करा देता हूं सबसे पहरे आपको नेट प्रॉफिट लेना है नेट प्रॉफिट के बाद इंट्रेस्ट नग्याइट करता है यह कैपिटल का हूल यह का कल्कुलेट होता है पार्टर का सैली जैसे कुशेन में आपको इसस्तम बताया और फिर लास्ट में जो बैलेंसिंग फिगर होगा उसको हम दो प्रोफिट सेरिग रेशियों में डिस्तिट्रिट करते हैं तो मेरा एक अग्रा है कि सबसे पहले इस question को आप देखकर एक दोबार solve करें फिर इसी question को बिना देखकर solve करें और आज मैं कल कुछ बच्चों का ऐसा comment था कि बहुत सारे बच्चों को लिगुक अवेलेबल नहीं हो पाया है तो sufficient question इसी video में मैं आपको दे दूँगा आप उस question को solve करेंगे मेरा प्रयास होगा कि कल आपको answer भी दे दो उसका जैसे कल के questions का answer मैंने आज दिया था आज solve करके दे दिया था तो उसी चीज़ को आप देखेंगे तो अब मुझे लगता है कि PL appropriation आपको clear हो गया होगा इस question को पहले solve करने के बाद आप दूसरे question की तरफ जाएंगे कुछ questions मैं आपको अप्रोड कर रहा हूं हाँ यह profit and loss appropriation account बनाने का question है यह question number 13 से आप देखेंगे ठीक है और फिर यह question number 19 तक आपको यह profit and loss appropriation account बनाना है ठीक है और फिर इसमें partner's capital के भी questions है तो partner's capital हम लोग next कल इस बुक को देखेंगे इसका answer आपको दिया जा रहा है question number 13 से लेकर यह 19 तक का है तो यह आजकर हमारा complete होता है और मैं समझता हूं कि आपके जो ही मित्रों आप उनको यह video शेल कर सकते हैं YouTube पे studies during lockdown में जाएंगे तो एक SS का symbol होगा उस symbol में यह आपको YouTube में मिल जाएगा आपकी जितने भी फ्रेंड है जो इससे लाव उठा सकते हैं और फिर कल मैं आपको एक और वीडियो दिमगा है इसमें partner's capital करेंट की बात आ रही है उसके उपर करूंगा वैसे business studies के लिए बहुत सारे queries आ रहे हैं तो मैं आा में रहे जिप्ता में बहुत सत्र देप है उसके के सब्सक्त में हैं को मैं प्रेसका क्टा रूंगा ust कैसे लोगे